तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि VID number kya hota hai और इसे किस तरह से आप जनरेट कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले समझते हैं कि VID number kya hota hai. VID का पूरा नाम होता है virtual id number, यानी कि VID number जो होता है वो आपके जो भी आधार कार्ड है उसके सारे डेटा को एक VID number, जिसे virtual id number को हम कह सकते हैं कि ये एक सिक्योरिटी नंबर है जो कि आपके आधार कार्ड में सारे जितने भी डेटा हैं उस सारे डेटा को ये सिक्योर करके रखता है। VID number आप किस तरह से जनरेट कर सकते हैं आप और आप इसे कहां-कहां यूज कर सकते हैं, तो चलिए हम इस वीडियो में बात करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे VID number यानी कि virtual id number आप ऑनलाइन जनरेट कर सकते हैं। आप अपने mobile फ़ोन या फिर अपने laptop computer किसी से भी आप VID number online generate कर सकते हैं। इसके लिए आपके आधार के साथ आपका mobile नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए। अब देखिए, VID number क्या है। VID number virtual ID number है जो कि आपके आधार नंबर के माध्यम से ये जनरेट होता है। Virtual ID number 16 digit यानी कि 16 अंकों का होता है, जो कि आप इसे कहीं भी किसी भी काम के लिए यूज कर सकते हैं। यदि आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, लेन देन, वहां पर भी आप VID यानी कि virtual id number use कर सकते हैं। तो यहाँ पर सीधी सी बात यह है कि virtual आईडी आपके आधार में मौजूद डेटा को सिक्योर रखता है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि virtual id number आप किस तरह से जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों virtual आईडी जनरेट करने के लिए सबसे पहले आप जो भी ब्राउजर यूज करते हैं उस ब्राउजर को ओपन करेंगे। उसके बाद सिंपल आप जाएंगे UIDAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो चलिए हम यहाँ UIDAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं। ये यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हिंदी में अवेलेबल है। तो बाकी आप यहाँ से लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे कॉर्नर पे हिंदी और इंग्लिश का दिया हुआ है, तो बाकी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से चेंज कर लेते हैं, इस लैंग्वेज को इंग्लिश कर लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आना है यहाँ आपको माई आधार वाले सेक्शन में, और यहाँ आने के बाद में आप आधार सर्विसेज में आएंगे और यहाँ पे virtual आईडी जनरेटर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में नेक्स्ट आपको यहाँ पे आपका जो भी आधार नंबर है उस आधार नंबर को यहाँ पर आपको फिल करना होगा। आधार नंबर फिल करने के बाद में नेक्स्ट आपको यहाँ कैप्चा जो ये शो हो रहा है इस कैप्चा को आपको यहाँ पर भरना होगा। उसके बाद नेक्स्ट आपको यहाँ जो सेंड ओटीपी का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे। आधार के साथ जो भी रजिस्टर्ड mobile नंबर है उस mobile नंबर पर 6 डिजिट का ओटीपी चल जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे ओटीपी देख लेते हैं और उसके बाद में यहाँ भरते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपको यहाँ पे जो भी आपके mobile नंबर पे ओटीपी जाएगा 6 डिजिट की, उस ओटीपी को यहाँ पे भरना है। यहाँ पे भरने के बाद में आप क्या करना चाहते हैं, यहाँ आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले कि रिट्रीव VID और जनरेट VID। तो हमें जनरेट VID करना है, यानी कि virtual आईडी हमें जनरेट करना है। तो चलिए हम यहाँ जनरेट virtual आईडी पर टिक करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आपको यहाँ जनरेट पे क्लिक करना है। जनरेट पे क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि your virtual ID is sent to your registered mobile number, यानी कि आधार के साथ जो भी आपका रजिस्टर्ड mobile नंबर है उस mobile नंबर पर आपके नाम के साथ आपका virtual आईडी जो कि सेंड कर दिया जाएगा। उसके बाद आप अपने mobile में देख सकते हैं कि आपका virtual आईडी क्या है। उसके बाद आप अपने virtual आईडी का यूज कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही था, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड।